जाएट राइडर्स के वरद यहां यह जो मकाबला रहेगा वो जाएद अप्रिकिल स्टेडिये में खेला जाएगा वावित के और सलामी बल्ले बाजी करने के लिए जेमी स्मिथ इनको मिली थी अब जिल विंद्स कप्तान के साथ ने होते हैं इनके वह बहुत बोल्ड होते ह चलिए पहली किए इस मकाबले की बिल्कुस सही जगा यह जो लाइन अनलें ता पकड़ लीजे शुरू में तो बेनके वो गिन बास के पास वो कॉन्फिडेंस आ जाता है और लीजे वापस जाना पढ़ेगा यह बात कर रहे थे जल्दी स्ट्राइक कर बैठें आपे विली चीज को आप सिंपल रखिए गिन को आगे करिए और स्मित की यह सबलता बहुत जल्दी मिल गई है अंदर आई एक बाद टपा खाने के बाद भी थोड़ा एंगल बदला यहां पर गेंद का और यह मूव्मेंट को ठीक तरह से ओरीट कर नहीं पाए यहां पर जैमी स्मित पर खुबसूरा शॉट थोड़ी जो लेंथी पीछे थी और देकेल दियोंसाइट पे बड़िया टाइमिंग पहली बांडरी आती हुई स्काई है 247.net सुबब 4 यह फिर से शॉट और नतीजा वही है बिलकुल वही परिनाम यहां पे मिला है चार और बांडरी जाती हुई और अच्छा यह भी लग रहा है सभा की सीधे बैट से खेल रहे है ज्यादा कती है नी रसल के पास ज्यादा समय मिल रहा है आपे विंस को उठाके खेल है खराब गेंद बाजी और मिलेंगे चार अनौर ओवर के समापती तीसरी बांडरी से ओवर में दोवर के बाद 17 एग बोड़े जगा बनाके खेला है और सीधा फिल्डर को पाया इमाद वसीम आयर वो चाय यानिकी विंस को वापस जाना पड़ेगा ये बड़ी विकेट है आपर मिला नहीं क्यों सही पोडिशन में आये नहीं फोग क्रैम कर दिया वहां पर चतुराई के साथ यह बाल डाल द देखिये क्या बेटरी संपार्क यह पहली पढ़ लिया था और देखें कैसे पूजिशन में आये यासान शॉट रहता नहीं है पर बहुत ही बड़िया एक्जिक्यूशन वहां पे टाइमिंग गप इमाद अपने दूसरों डालने आए हैं लिंके अगेंस इनका सब्सक्राइब जूड़ा चौका इस बार हटे पीछे की तरफ और गया बनाया चार रन कबस की शेत्र में लेकिन चमके जब बलेवाजी की बात आई यहां पे स्टेप आउट करके खेला है यह बहतर तरीका है सीदा खेलिये रन बटोरिये जिसके चलते अब कलशाइन ने प्रकार से रन आये नहीं है और इस बार बला तो घुमाया है क्रिस लिन ने और सीधा बाउन्डरी के बाहर चेरन आ गए पहले ही गेंटर और यह चाहिए यहां पर गव जाइंस को इस सिक्सी कंटेंडर यह चक्का जरूर बन गया है पहले ही गेंटर शांदार टाइमिंग बॉटम हैट का कुपयोग मेरे साथ गोहन गावस का आपका स्वागत है इस चक्के के साथ शुक्रिया यह आसानी से बहुत ही आसानी से एक और शांदा रश्यतक पूरा कि अपनी टीम के लिए जियर डीपी वोल्ड आयल टी-20 में यह इनका चोथा पचास कंसिस्टेंट प्लेयर रहे है इस बार घुटना टेक शॉट खेला है लेकिन सीदा फिल्टर को पाया है कॉक्स ने कोशिश की थी लेकिन पसाया इमाद वसीम ने इस कैच के चलते अब तीसरा जटका गल्फ जाइंट्स को इस फ्लाइटिट गेन थी जिसको वारना चाहते थे मिड्विकेट की तरह बल्ले पर पूरी तरह आई नहीं यह गेन चड़ी नहीं और पीछे एक बड़िया कैच दिलांगे ने लिया अफ्रिकन में बहुत अच्छी फिल्डिंग् और दीमी गती से डाला था तेज गती से मारा है खिलाडी मौजूद है लेकिन गेन उठाके लेकर आएगा उस्मान के बल्ले से यह पहला चक्का इसी शॉट्स की कोशिश कर रहे थे लेकिन इस बार कनेक्शन बहतर उनके पाले में गेन दीमी कती की गेन और जहां मारना चाह रहे थे वहां मारा ठाईमिंग इतनी लाजवाब कि यह पूरे के पूरे छे अचतर मंतस बढ़ा रहे थे यह लगाए बल्ले के बीचों बीच यह लगाय जी ठीक ठाक लगा है छेई रण gi जो पाए है एक नहीं एक शॉर्स की दरकार है अब अभी नाइट राइडर सुन फिर से यह बात कर रहे थे अभी बताई रहे थे वकार भाई कि यह इन में शमता है और यह देखिए बड़ी विकेट एक सेट बैटर यानिक लिन को वापस जाना पड़ेगा अगर आप मिस्ट करेंगे तो मैं आपकी विक्टें उड़ा दूँगा यह देखिए थोड़ा सा स्लिंगी एक्शन साइड ओन होते हैं हलांके यॉरकर नहीं था यह गिरा हुआ बॉल नहीं था पिछ पर यह सीधा विक्टों में था लेकिन हलका सा हिला लीजिए हम बात कर रहे थे रसल ने भी वही किया यह देथ हो उसमें अलगी गेंद बाजी करते हैं हिट विकेट यह देखिए बहुत पीछे चले गए बला लगाना चारे थे और उन्होंने और लेस बेल्स ही तोड़ दी यह देखिए यह लेंद का फरक पड़ा अगर यही गेंद दो फुट आगे होता तो यह शॉट नहीं लग सकता और हैट मायर को थोड़ा सा वक्त मिल गया था कि उस गेंद के नीचे आ सके और उस गेंद को थोड़ा सा जो कहते हैं एलेवेशन उसको उठान दे सकते हैं तीन ओवरों में यह पहली बांडरी थी इसकी विक्टे उड़ा दूँगा तो फिर मुश्किल हो जाएगा जाएगा मुश्किल हो जाएगा और मुश्किल हो गया यह फुल टॉस और हैट मायर हम सब जानते हैं कि कितने सोर से हिट मारते हैं केंद को डिस्पैच के देना असान हैनी लो फुल टॉसेज पर कैसे वो बैट स्पीड देखिए हुटने के बल गए हिट मायर क्या जबरस प्राहर किया जो बैट फ्लो है जबरस नजर आया और जो नदिया चाहते वहीं मिला जैसे यह शॉट खेली थी इस पेचे रटोगी चाप लेजे फील्डर है वाँ पे और सीधा हाथ में इस बार फ़स गया जाल मेहट मायर की लागे ने कोई गल्ती निगेक से फील्डर है सीधा ना पाए जाना पड़ा ना दाए सीधा हाथ में किये दाई दूसरा कैच पकड़ लिया उनने बॉल था बॉल शक्के वाला ही था लेकिन उस तरह की हाइट नहीं पकड़ से बिल्कुल जड़ते बिल्कुल जड़ते केवल एगर मिलेगा इस ओवर में 12 रन आते हुए जायंस ने समाफ के इनिंग्स 161 पे 620 ओवर के बाद ऐसा लग रहे हैं पंदरा बीस रन काम है पर फिर भी द बुदवे नाइट राइडर्स के पास जाद रखी 161 से कम स्कोर का भी डिफेंड हुआ नहीं है तो 162 के दरकार रहेगी नाइट राइडर्स को जो की रंचीज में जरूर बने रहेंगे